जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, सिर्फ 5 दिन करे माता काली की पूजा में ये एक काम, जो शब्द मुंह से निकालोगे वो हकीकत में होने लगेगा, 100% गारंटी। जी हाँ भक्तों, अगर आप लोग अपनी पूजा पाठ में लगातार 5 दिन तक ये एक काम करना शुरू करते हैं, आज से, कल से, कभी से भी, जब भी आप शुरू करना चाहें, तो समझ लीजिए आपको ऐसी शक्ति महाकाली की प्राप्त होगी कि जो भी शब्द आप जुबान से निकालेंगे वो शब्द हकीकत में पूरा होने लगेगा। और मैं पहले आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप जो भी शब्द निकालेंगे तो अच्छा ही शब्द निकालें, बुरा शब्द निकालेंगे वो भी पूरा होगा, अच्छा शब्द निकालेंगे वो भी पूरा होगा। और ये शक्ति सदैव आपके साथ रहेगी। और मैं आपको 5 दिन की सेवा में ये साधना बताने जा रही हूँ, इसमें कोई भी कठिनाई नहीं है। एक कार्य बताऊंगी जो आपको 5 दिन तक लगातार अपने घर में पूजा में करना है। यदि आप ये कार्य कर लेते हैं तो आपको माँ काली की ऐसी शक्ति प्राप्त होगी कि अपनी जुबान से जो भी शब्द निकालोगे, किसी के लिए अच्छा निकालो या किसी के लिए बुरा निकालो, वो सब पूरे होने लगे करेंगे, क्योंकि जुबा पर बैठेगी माँ काली की योगिनी शक्ति। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अब देखिए, काली माँ की पूजा पाठ अपने घर में सभी भक्त करते हैं और सभी भक्तों को 5 दिन की ये साधना अपने घर में ज़रूर करनी चाहिए। अभी देखिए, हम अपनी जुबान से जो भी शब्द निकालते हैं वो पूरा होने लगता है और ये आज से नहीं हो रहा है, पहले से ही होता आ रहा है। यहाँ तक कि जब गुरु भी नहीं था मेरा, तब भी मेरे साथ ऐसे ही होता था। अगर मैं किसी को गलत बोल दूँ तो वो गलत शब्द भी पूरा होने लगता था, अगर मैं किसी को अच्छा कह दूँ तो वो अच्छा भी होने लगता था। तो अगर आप ये माता की शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो केवल आप अपनी जुबान से अच्छे ही शब्द निकालें। अगर किसी के लिए बुरे शब्द निकालोगे तो वो भी पूरा होगा और अच्छा भी होगा। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ ये कार्य कैसे करना है। इस कार्य से आपको महाकाली की योगिनी शक्ति प्राप्त होगी और वो योगिनी शक्ति आपकी जुबान पे आकर विराजमान होगी। तो देखिए भक्तों, जब आप अपने घर में पूजा पाठ करेंगे, सुबह और शाम दोनों टाइम आप पूजा पाठ करते हो अपने घर में, तो आपको क्या करना है, एक लेना है नींबू, ठीक है, और एक लेना है मट्टी का दिया।
एक नींबू, मट्टी का दिया, साथ में थोड़े से काले तिल लेने हैं और साथ में एक आपको लेना है सूखा गोला और साथ में आपको पाँच बतासे दस लौंग लेनी है, ठीक है। अब जैसे ही मान लीजिए जब आप सुबह उठेंगे, स्नान करेंगे, लोटे चढ़ाएंगे सभी देवी देवताओं के, उसके बाद अपने घर में पूजा पाठ करेंगे। तो जब आप अपने घर में पूजा पाठ कर लेंगे तो पूजा पाठ करने के तुरंत बाद आपको क्या करना है, अपनी छत पे जाना है, मतलब खुली जगह में जाना है। वहाँ जाकर आपको दिया जलाना है सरसों के तेल का, ठीक है जी। सरसों के तेल का दिया जलाना है। अब चाहे आप इसे अपने घर में कर लो या घर से बाहर कर लो, वो आपकी मर्ज़ी, जहाँ भी आप करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन याद रखिएगा एक खुली जगह पर ही इस कार्य को किया जाएगा। तो ये पाँच दिन तक कंटिन्यू ही करना है आपको, एक भी दिन छोड़ना नहीं है। बीच में अगर एक भी दिन छोड़ देते हो तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए अगर आप ये साधना उठा रहे हो तो पाँच दिन तक लगातार करोगे। तो सबसे पहले आपको एक दिया जलाना है, किसके नाम का? माता महाकाली के नाम का। दिया जलाने के बाद आपको दिए के पास काले तिल रखने हैं, ठीक है। काले तिल रखने के बाद चार से पाँच कपूर जला लेना। कपूर जला के माँ को सूखे गोले की भेंट दे देना। सूखे गोले की भेंट देने के बाद नींबू को चक्कू से काट के माँ काली के नाम से चढ़ा देना। और जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, लौंग बतासे, ये भी आपको माता को चढ़ा देने हैं। अब ये जो लौंग बतासे आपने लिए हैं, पाँच बतासे दस लौंग, ये किसके नाम से चढ़ानी है? ये केवल काली माँ के नाम से नहीं चढ़ानी है, ये आपको दस महाविद्या के नाम से चढ़ानी है। अगर दस महाविद्या का नाम जानते हैं तो चढ़ाएं, अगर नहीं जानते हैं तो आप केवल पांचों बतासे और दस लौंग कपूर के ऊपर रख दो और माता दस महाविद्या का नाम लो। हे माँ दस महाविद्या, ये भोग स्वीकार कीजिए, मुझे योगिनी शक्ति दीजिए, मेरी जुबा पे योगिनी शक्ति बिठाइए, ठीक है। ये शब्द आपको बोलना है लौंग बतासे चढ़ाते समय। अब मान लो एक छोटा सा कार्य है और ये आप अपनी छत पे जाके कर रहे हो तो ये कंटिन्यू करना है आप, ठीक है। अगर आप इसका एक समय रखेंगे, रोज़ सुबह करेंगे तो रोज़ सुबह ही करना है, रोज़ शाम को करेंगे तो रोज़ शाम को ही करना है, ठीक है। आपको इसका समय बनाना है, समय मैं नहीं बनाऊंगी, आपको खुद बनाना है। अब ये कार्य करने के बाद जब पाँच दिन तक लगातार आप एक कार्य करेंगे और ये एक दिन में एक ही बार करना है, जब ये कार्य कर लेते हैं तो तीसरे या चौथे दिन में आपकी जुबान से निकले शब्द पूरे होने लगेंगे। चाहे आप अच्छा कह लो, कुछ भी कह लो, हर शब्द पूरे होंगे। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता रानी।